हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे अदाणी पावर की, और अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली एक ऊपर में, जहां पर खुला वहीं पर इसने हाई बनाया। उसके बाद एक जो है प्रॉफिट बुकिंग भी आई। प्रॉफिट बुकिंग के चलते 460 के आसपास इसने सपोर्ट लिया और उसी लेवल के आसपास इसने क्लोजिंग दी। आने वाले समय में ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। इसके बोलिंजर बैंड के संकेत भी देखेंगे, आरएसआई भी देखेंगे। और पहले तो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं। तो वॉल्यूम जो है थोड़ा सा कम रहा यहाँ पर अगर आप देखें, हालांकि डिलीवरी वॉल्यूम तो अच्छा था 50 लाख के आसपास, लेकिन जो टोटल वॉल्यूम है थोड़ा सा यहाँ पर ठीक ठाक लगा। अगर ज़्यादा वॉल्यूम रहता तो ज़्यादा बढ़िया रह, रह सकता था, ऐसा मुझे लग रहा है। यहाँ पर 15 मिनट का चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं कि सवेरे ही जो कुछ होना था वो हो चुका, एक अच्छी खासी तेज़ी के साथ खुला, मतलब कि वहाँ पर उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आई, उसके बाद पूरे दिन जो है ये कंसोलिडेशन के साथ ही जो है काम करता रहा। और वॉल्यूम भी अगर देखेंगे तो सवेरे ही जो है सबसे ज़्यादा वॉल्यूम था, उसके बाद पूरे दिन जो है एक सुस्त सा माहौल यहाँ पर बना हुआ था। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बना था, पिछली बार हमने बात की थी, और उसके बाद यहाँ पर इसने ब्रेकआउट भी दिया। हालांकि ये कप एंड हैंडल का पैटर्न जो है परफेक्ट शेप में नहीं था ऐसा लग रहा था, because ये हाई जो है इससे इसका जो ये यहाँ पर का जो हाई है थोड़ा सा कम था, लेकिन अब इसने जो है यहाँ पर ब्रेकआउट सा दिया है। और इसका जो सपोर्ट और रजिस्टेंस है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अभी तो जो है काफ़ी दूर है, ये चार सौ चौंसठ के आसपास का प्राइस है, और कई बार मैंने बोला था कि ये पाँच सौ रुपये तक जा सकता है। आज ये ऑलमोस्ट जो है टारगेट सबके सब जो है या फिर रजिस्टेंस बोलो ये यहाँ तक जा चुका है ऐसा लग रहा है। अब आने वाले समय में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग या फिर कंसोलिडेशन जोन में ये आ सकता है। और, और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छा रह सकता है। यहाँ पर अभी देखते हैं बोलिंजर बैंड के संकेत, तो यहाँ पर अगर देखें तो इसकी ऊपरी लाइन जो है 450 के आसपास है। अभी आज की कैंडल है बिल्कुल इसके ऊपर निकल गई है, तो ये भी एक संकेत ऐसा यहाँ पर दिख रहा है कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे कि यहाँ पर भी जो है इसके ऊपर निकला था, उसके बाद थोड़ी सी हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग आई थी। और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है और ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर भी अगर देखें तो यहाँ पर भी इसकी जो बोलिंजर बैंड की ऊपरी लाइन है 460 के आसपास है, आज बिल्कुल वहीं पर सपोर्ट लिया और क्लोजिंग भी उसी के लेवल के आसपास रही। लेकिन अभी भी ये जो कैंडल है इसके थोड़ा सा ऊपर बनी हुई है, बाहर बनी हुई है, तो मतलब कि इसके अंदर आ सकता है। हालांकि बोलिंजर बैंड भी जो हर दिन चेंज होता रहता है, उसकी जो लाइंस होती है वो। और फिलहाल हम डेली चार्ट के ऊपर इसके आरएसआई देखें तो 74 के आसपास है, तो न्यूट्रल सी यहाँ पर जो है एक सिचुएशन बनी हुई है, थोड़ा सा ओवरबोट यहाँ पर लग रहा है। अगर वीकली चार्ट के ऊपर देखें तो यहाँ पर भी 77 के आसपास है इसका आरएसआई, इसके अंदर भी जो है स्ट्रेंथ तो अच्छी खासी बनी हुई है, लेकिन थोड़ा सा ये ओवरबोट भी लग रहा है वीकली चार्ट के ऊपर, हल्का सा ओवरबोट। अब यहाँ पर एक देखिए चीज़ है कि जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि ये एएसएम की लिस्ट में भी आ चुका है, अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी ये स्टेज वन के ऊपर है। मुझे किसी ने कमेंट किया था कि यह ये स्टेज वन के लिस्ट में आया है, एएसएम की लिस्ट में आया है, तो हाँ ये एएसएम की लिस्ट में आया है। अभी स्टेज वन में है तो इत, इतना असर इसके ऊपर जो है मतलब कि नहीं पड़ सकता, ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन ये एएसएम की लिस्ट में है और स्टेज वन में है अभी ये।
और अब बात कर लेते हैं adani wilmar की। उससे पहले इसके सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं Adani power के। तो यहाँ पर जो सपोर्ट जोन दिख रहा है, पहला जो है एक तो ये 440 का जोन, उसके बाद देखें तो 420 और उसके बाद देखें तो ये 410 रुपये के आसपास का जोन। तो इन तीनों ही सपोर्ट जोन का आप जो है देख सकते हैं। शॉर्ट टर्म की यहाँ पर बात करें तो रजिस्टेंस की बात करें तो पहला रजिस्टेंस एरिया नज़दीकी रजिस्टेंस 480 और उसके बाद देखें तो 500 और उसके बाद देखें तो 520 का जोन। तो ये इन सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर आप जो है ध्यान रख सकते हैं, नज़र रख सकते हैं। थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है ऐसा अभी लग रहा है। अब देखिए adani wilmar की बात तो 346 का प्राइस और 2% के आसपास की तेज़ी रही, ज़्यादा तेज़ी इसके अंदर नहीं रही। हालांकि जो हाई था वो अच्छा खासा बनाया था। पिछली बार भी हमने बात की थी कि यहाँ पर इसको अभी भी रजिस्ट्रेशन फेस करना पड़ सकता है 360 के आसपास। आज के कारोबार की बात करें तो तकरीबन 14 लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है इसके अंदर, तो ठीक ठाक डिलीवरी उठी, ना ज़्यादा ना कम ऐसा लग रहा है। 15 मिनट का चार्ट देखें तो इसने भी जो है वही सिचुएशन बनाई है। सवेरे ही अच्छा खासा हाई बनाया, उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आई और पूरे दिन जो है ये सुस्त सुस्त सा कारोबार करता रहा, एक कंसोलिडेशन जोन में रहा। और वीकली चार्ट के ऊपर अगर हम बात करें तो पिछली बार जो है यहाँ पर इसने 360 365 रुपये के आसपास एक सपोर्ट लिया था, उसके बाद एक अच्छा खासा बाउंस बैक आया था। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी जो है इसी वजह से जो है यहाँ पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। पिछले हफ्ते भी अगर आप देखेंगे ये जो ग्रीन कलर की कैंडल है वहाँ पर इसने रजिस्टेंस फेस किया था, इस बार भी जो है वहीं पर ये रजिस्टेंस फेस कर रहा है। अगर इस लेवल को क्रॉस करता है तो अब इसके अंदर जो है फर्दर तेज़ी आ सकती है, जो कि इसको 380 से 400 रुपये तक ले, ले जा सकती है। बाकी फिलहाल जो है तब तक मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन मोड में रह सकता है, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है। अभी यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर अगर बात करें इसके बोलिंजर बैंड की, तो यहाँ पर इसका जो ऊपरी लाइन है तीन सौ बावन के आसपास है, अभी इसके अंदर है ये। हालांकि इसके ऊपर जाने की कोशिश की थी लेकिन वापस से थोड़ा सा नीचे आया है। और वीकली चार्ट के ऊपर अगर इसके बोलिंजर बैंड की बात करें तो इसकी जो मिडिल लाइन है वहाँ पर अभी ये उसके आसपास ये काम कर रहा है, तीन सौ सैंतालीस है और ये भी इसका प्राइस भी जो है तीन सौ छियालीस के आसपास है। अगर इसको भी ये पार करता है इस हफ्ते तीन सौ पैंतालीस तीन सौ पचास के ऊपर क्लोजिंग देता है तो भी जो है इसके लिए एक अच्छा रह सकता है। फिर ये मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊपरी लाइन जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चार सौ के करीब है, वहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है। और दोस्तों अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना हमारे चैनल को। इसके ऊपर टाइम टू टाइम या फिर डेली जो है हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। आरएसआई की बात करें तो 64 के आसपास है, जो कि एक न्यूट्रल यहाँ पर जो है साइन दे रहा है, मतलब कि डेली चार्ट के ऊपर भी देखें और वीकली चार्ट के ऊपर भी अगर देखेंगे तो 45 के आसपास इसका आरएसआई है, जो कि थोड़ी सी हल्की सी स्ट्रेंथ इसके अंदर आई है वापस, ऐसा यहाँ पर लग रहा है। और इसके अब सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं तो आने वाले समय में ऐसा लग रहा है शॉर्ट टर्म की बात करें तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पर हो सकता है। तीन सौ छियालीस का प्राइस है तो सपोर्ट जोन की अगर बात करें तो तीन सौ तीस और देखें तो तीन सौ बीस रुपये, तो इन दोनों ही लेवल के ऊपर जो ये सपोर्ट ले सकता है ऐसा लग रहा है। और अगर रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि हमने चर्चा की पहला इसका जो रजिस्टेंस एरिया है तीन सौ साठ से तीन सौ पैंसठ का जोन, अगर इसको ये पार करता है अच्छे वॉल्यूम के साथ तब जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि ये तीन सौ अस्सी से लेकर चार सौ रुपये तक जाने की कोशिश कर सकता है। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है आप ध्यान में इसके ऊपर नजर रख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.